Hello friends, UK knitting में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। Gents half sweater, full sweater, jacket, ladies sweater, cardigan, koti, बच्चों के ऑल प्रोजेक्ट, गर्ल्स स्वेटर आदि में बनके बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आ जाता है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। सबसे पहले हम अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से फंदे डालेंगे, फिर कोई सा भी BORDER पैटर्न बना के कंप्लीट करेंगे। BORDER पैटर्न कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। इस पैटर्न को बनाने के लिए हमने फाइव के मल्टीपल में फंदे डालने, प्लस हमने टू फंदे एक्स्ट्रा डालने। दस नंबर की सिलाई में हमने इस पैटर्न को बना लेना है। अब हम अपना पैटर्न बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो। अब फर्स्ट रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, पहला फंदा उतार लेना है। अब नेक्स्ट हम पांच फंदे सीधे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार और पाँच। पांच फंदे हमने सीधे बुन लेने। पांच फंदे सीधे बुनने के बाद देखिए पांच फंदों में हम पैटर्न डालेंगे। तो धागा अपनी साइड करेंगे, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, फिर एक फंदा उल्टा, फिर एक फंदा सीधा, फिर एक फंदा उल्टा। ये देखिए फर्स्ट रो में हमारे जितने भी फंदे होंगे हमने यही प्रोसेस रिपीट करना है। पांच फंदे हम सीधे बुनेंगे और पांच फंदों में हम पैटर्न डालेंगे। और लास्ट में देखिए पांच फंदे सीधे आ जाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। लास्ट का फंदा भी सीधा आ जाएगा। तो देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। बैक साइड से सेकंड रो। अब सेकंड रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, नेक्स्ट हम पांच फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। पांच फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे करेंगे। अब देखिए नेक्स्ट फंदा हमारा ये सीधा दिखाई दे रहा है, इसको हम सीधा बुनेंगे, फिर नेक्स्ट फंदा उल्टा बुनेंगे, फिर धागा पीछे। अब नेक्स्ट देखिए जो फंदा सीधा दिखाई दे रहा उसको हम सीधा बुनेंगे और जो फंदा उल्टा है उसको हम उल्टा बुनेंगे। ये देखिए अब देखिए बैक साइड से हमारे सेकंड रो में जितने भी फंदे होंगे हमने यही प्रोसेस रिपीट करना है। पांच फंदे उल्टे बुनेंगे और नेक्स्ट पांच फंदों में पैटर्न डालेंगे। एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा। जो फंदे हमारे सीधे थे उनको हमने सीधा बुना, जो फंदे उल्टे हैं उनको हमने उल्टा बुना। धागा अपनी साइड। अब लास्ट में देखिए पांच फंदे उल्टे आ जाएंगे। लास्ट का फंदा उल्टा। फिर नेक्स्ट देखिए थर्ड रो, पहला फंदा उतारेंगे। अब नेक्स्ट हमने पांच फंदे सीधे बुनने, एक, दो, तीन, चार, पाँच, पांच फंदे सीधे। अब नेक्स्ट हमारे पांच पैटर्न वाले फंदे आते हैं। तो देखिए जो फंदा उल्टा दिखाई दे रहा है इसको सीधा बुनेंगे। एक धागा अपनी साइड, जो फंदा सीधा दिखाई दे रहा है इसको उल्टा बुनेंगे। दो, फिर धागा पीछे करेंगे। देखिए जो फंदा उल्टा दिखाई दे रहा है इसको सीधा बुनेंगे। तीन, फिर धागा अपनी साइड, जो फंदा सीधा दिखाई दे रहा है इसको उल्टा बुनेंगे। फिर धागा पीछे करेंगे, उल्टे फंदे को सीधा बुनेंगे। तो ये हमारे पांच फंदों में पैटर्न आ गया। अब देखिए थर्ड रो में हमारे जितने भी फंदे होंगे हमने यही प्रोसेस रिपीट करना है। फिर लास्ट में हमारे पांच फंदे सीधे आ जाएंगे। फिर लास्ट का फंदा भी सीधा। तो देखिए ये fifth row complete. Back side से सिक्स रो, सिक्स रो में देखिए जो फंदे उल्टे होंगे उनको हम उल्टा बुनेंगे और जो फंदे सीधे होंगे उनको सीधा बुनेंगे। पहला फंदा उतारेंगे, पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, पांच फंदे सीधे। फिर पांच फंदों में पैटर्न आएगा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, फिर एक फंदा सीधा और फिर एक फंदा उल्टा। अब देखिए सेवन्थ रो में हमारे जितने भी फंदे होंगे हमने यही प्रोसेस रिपीट करना है। धागा पीछे, नेक्स्ट हम पांच फंदे सीधे बुन लेंगे।
लास्ट का फंदा भी सीधा आ जाएगा। अब जो फंदे उल्टे हैं उनको हम उल्टा बुनेंगे, जो फंदे सीधे हैं उनको सीधा बुनेंगे। अब देखिए फ्रंट साइड से नाइन्थ रो। अब नाइन्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट एंड शिफ्ट होगा। अब देखिए जो हमारे ये सीधे फंदे हैं ये पैटर्न वाले फंदों के ऊपर शिफ्ट हो जाएंगे और हमारे ये पैटर्न वाले फंदे सीधे फंदों के ऊपर शिफ्ट हो जाएंगे। तो देखिए रिपीट एंड शिफ्ट की एक रो, पहला फंदा उतार लेंगे, फिर धागा अपनी साइड करेंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, फिर एक फंदा सीधा, फिर एक फंदा उल्टा। तो देखिए ये हमारा पैटर्न रिपीट एंड शिफ्ट होने लग गया। धागा पीछे करेंगे। अब देखिए जो पैटर्न वाले फंदे हैं इनके ऊपर हमारा सीधे फंदों का पैटर्न आ जाएगा। तो पांच फंदे सीधे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, पांच फंदे सीधे। ये जो हमारे पैटर्न वाले फंदे हैं ये सीधे फंदों के ऊपर शिफ्ट हो जाएंगे और जो हमारे ये सीधे फंदे हैं ये पैटर्न वाले फंदों के ऊपर शिफ्ट हो जाएंगे। अब हमारा नेक्स्ट यही प्रोसेस रिपीट होता जाएगा। धागा अपनी साइड करेंगे, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा आ जाएगा, फिर एक फंदा सीधा, फिर एक फंदा उल्टा आ जाएगा, लास्ट का फंदा सीधा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की नाइन्थ रो कंप्लीट हो गई। बैक साइड से देखिए जो टेंथ रो आएगी, जो फंदे उल्टे हैं उनको हम उल्टा बुनेंगे, जो फंदे सीधे हैं उनको सीधा बुनेंगे। तो देखिए टेंथ रो को पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे कर लेंगे। ये देखिए सीधे फंदे को हम सीधा बुनेंगे, उल्टे फंदे को उल्टा, सीधे फंदे को सीधा बुनेंगे, उल्टे फंदे को उल्टा बुनेंगे, फिर सीधे फंदे को सीधा।
धागा अपनी साइड पांच फंदे उल्टे आएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। धागा पीछे, सीधे फंदे को सीधा, उल्टे फंदे को उल्टा बुनेंगे, सीधे फंदे को सीधा बुनेंगे, उल्टे फंदे को उल्टा बुनेंगे, फिर सीधे फंदे को सीधा बुनेंगे। लास्ट का फंदा उल्टा आ जाएगा। तो फ्रंट साइड से जो इलेवेंथ रो आएगी उसमें भी हमारा पैटर्न रिपीट एंड शिफ्ट होगा। पैटर्न वाले फंदों के ऊपर पैटर्न आएगा, सीधे फंदों के ऊपर सीधे फंदे आएंगे। अब नेक्स्ट हम यही प्रोसेस रिपीट करते जाएंगे। ऐसे ही हम अपने पैटर्न को रिपीट एंड शिफ्ट करते जाएंगे और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.